हाय एवरीवन, आज की वीडियो में हम कंप्लीट करेंगे chapter number seven rise of popular movements. तो ये जो हमारा चैप्टर है इसमें सेवन टॉपिक्स है दैट विल बी कवरिंग। सबसे पहले है हमारी चिपको मूवमेंट, फिर आता है पार्टी बेस्ड मूवमेंट्स और नॉन पार्टी बेस्ड मूवमेंट्स, ऐसी मूवमेंट्स जिसमें पॉलिटिकल पार्टीज एसोसिएटेड थी और ऐसी मूवमेंट्स जिनका पॉलिटिकल या पार्टीज या पॉलिटिक्स से कोई भी रिलेशन नहीं था। Then we have Dalit Panthers, एक ऐसी मिलिटेंट ऑर्गेनाइजेशन जिसने सोशल क्राइटेरिया uh, के लिए, सोशल अपलिफ्टमेंट के लिए फाइट किया। देन बीकेयू भारतीय किसान यूनियन, उसके बाद एंटी अरक मूवमेंट, नर्मदा बचाओ आंदोलन एंड लास्ट में क्या हमने लेसन सीखे, lessons from these popular movements. ये जो हमारा चैप्टर है rise of popular movements, हम वन शॉट में पूरी एक्सप्लेनेशन वीडियो समझेंगे जो कि आपके boards as well as CUET exam के लिए रेलेवेंट है, राइट। सो चलिए शुरू करते हैं। सबसे पहली चीज जो आपको समझनी है वो ये है कि भैया इस चैप्टर का बैकग्राउंड, इससे पहले हमने क्या पढ़ा कि इमरजेंसी लग जाती है एंड उसके बाद 1977 के इलेक्शंस में जनता गवर्नमेंट आ जाती है, राइट। बट उसमें भी फिर स्प्लिट होते हैं और काफी ज्यादा जो हमारी पॉलिटिक्स है वो अनस्टेबल हो जाती है। इसी के बीच इन द 1970s बहुत सारे social groups like women, students, Dalits and farmers, इनको ऐसा फील होता है कि जो इनकी नीड्स और डिमांड्स हैं वो इन पॉलिटिक्स में, इस डेमोक्रेटिक पॉलिटिक्स या फिर इस इलेक्टोरल सिस्टम में एड्रेस नहीं हो रही है, फुलफिल नहीं हो रही है। दैट इज वाई वो अपनी आवाज उठाते हैं through these social organisations, these popular movements. Clear है? चलिए सो अब हम शुरू करते हैं अपने चैप्टर नंबर सेवन के साथ। वन बाय वन हम सातों के सातों टॉपिक कवर करेंगे बहुत ही अच्छे से। जो सारे नोट्स हैं वो मैंने एनसीईआरटी से ही बनाए हैं। So NCERT is our source for the video. तो बहुत मजे से चलिए शुरुआत करते हैं। बिल्कुल टेंशन नहीं लेनी है, बहुत इजी चैप्टर है। फटाफट से हमें बस ये जानना है कि कौन सी मूवमेंट में क्या हुआ, राइट, क्या ऑब्जेक्टिव था, कौन सी जगह पे हुई, कौन से ईयर में हुई, राइट। सो ये बेसिक चीजें हैं जो हम समझेंगे। तो चलिए शुरू करते हैं, लेट्स गेट स्टार्टेड। चलिए starting with our first movement, Chipko movement. तो अब जब भी हम किसी भी मूवमेंट की बात करेंगे उसमें सबसे पहले हमें देखना है प्लेस ऑफ ओरिजिन, कहाँ पे वो मूवमेंट शुरू हुई, कौन से साल में शुरू हुई, द ईयर, एंड क्या रीजन था, क्या इशू था जिसकी वजह से इस मूवमेंट को शुरू किया गया। तो सबसे पहले चिपको मूवमेंट की बात करते हैं। यहाँ पे ये जो तस्वीर हमने देखी है, राइट, कि जो लोग हैं वहां के, जो लेडीज हैं, जो विमेन हैं, वो ट्रीज को हग कर रही हैं, चिपक रही हैं ट्रीज से, राइट। सो चिपको मूवमेंट थी for the protection of trees, right. So place of origin था उत्तराखंड। उत्तराखंड में ये मूवमेंट शुरू हुई इन द ईयर 1973, अर्ली 1973 में। किसने शुरुआत करी? सुंदरलाल बहुगुणा ने। So the person who began this movement was Sunderlal Bahuguna. क्या रीजन था? बहुत बड़ी चीज है ये। रीजन ये था to prevent commercial logging. Commercial logging का मतलब क्या होता है? यानी कि लॉगिंग का मतलब होता है ट्रीज को काटना, और कमर्शियल पर्पसेस के लिए, यानी कि सेल और परचेज के लिए जो मैन्युफैक्चरर्स हैं वो जाके मार्केट में इसको आगे सेल करेंगे, राइट, अपना प्रोड्यूस बना के। सो मार्केट में सेल और परचेज के लिए पेड़ को काटना इज कमर्शियल लॉगिंग। इसको रोकने के लिए ये मूवमेंट की शुरुआत करी गई। क्या मेन इशू था देखते हैं। अब चिपको मूवमेंट की कहानी में तीन प्लेयर्स हैं। सबसे पहले है विलेजर्स या फिर जो लोकल कम्युनिटी है, वहां के जो लोकल लोग हैं, राइट। देन आती है गवर्नमेंट एंड देन आते हैं आउटसाइडर्स। तो कहानी में क्या हुआ, जो विलेजर्स थे, जो वहां के लोकल रहने वाले लोग थे, लोकल कम्युनिटीज थी, उनको तो गवर्नमेंट ने परमिशन मना कर दी। किस चीज के लिए? पेड़ काटने के लिए, फॉर मेकिंग एग्रीकल्चरल टूल्स। वो तो अपने काम के लिए, खेती बाड़ी करने के लिए जो टूल्स बनाते हैं उनके लिए पेड़ काट रहे थे, उनको मना कर दिया। और दूसरी तरफ क्या किया, आउटसाइडर्स को, बाहर के कॉन्ट्रैक्टर्स को अलाउ कर दिया to, uh, uh, to cut the trees for the purpose of commercial logging. क्या करने के लिए? आगे फर्दर मैन्युफैक्चरिंग और सेल करने के लिए। तो यहाँ पे हम देखते हैं the forest department allotted the same patch of land to a sports manufacturer for commercial use, right. तो विलेजर्स को मना कर दिया और आउटसाइडर्स को अलाउ कर दिया भैया। सो विलेजर्स की तरफ से larger ecological and environmental issues were raised. साथ ही साथ क्या हो रहा है विलेजर्स का इकोनॉमिक एक्सप्लॉयटेशन, कि भैया उनके पास खुद के ही रिसोर्सेज पे कोई हक नहीं है, right. They are not able to control their own resources. उनके खुद के पेड़ दूसरे लोग आउटसाइडर्स लेके जा रहे हैं एंड वो इकोनॉमिकली क्या हो रहा है, एग्रीकल्चरल टूल्स नहीं बना पाएंगे तो एग्रीकल्चर प्रोड्यूस वो कैसे करेंगे, राइट। तो उनका घर कैसे चलेगा, भले ही वो खाने के लिए खुद सबसिस्टेंस के लिए कर रहे हों या फिर आगे, अ, सेल के लिए कर रहे हों, सो उनका इकोनॉमिक एक्सप्लॉयटेशन भी होने लगा। तो क्या डिमांड्स थी of the people who participated in the Chipko movement? सबसे पहली डिमांड भैया कि no forest exploiting contracts should be given to outsiders. बाहर वाले लोगों को, आउटसाइडर्स को आप कोई भी फॉरेस्ट कट करने का कॉन्ट्रैक्ट नहीं देंगे, राइट।
Then number 2, local communities, जो वहां के रहने वाले लोकल लोग हैं, they should have effective control over natural resources, right. जो नेचुरल रिसोर्सेज हैं, ट्रीज, फॉरेस्ट्स, लैंड, वाटर, इन सब पे लोकल कम्युनिटीज का कंट्रोल होना चाहिए। देन तीसरी डिमांड क्या थी कि गवर्नमेंट प्रोवाइड करेगी लो कॉस्ट मटेरियल्स, ऐसा सामान जिससे स्मॉल इंडस्ट्रीज चल सके एंड डेवलपमेंट हो इस रीजन में without disturbing the ecological balance, without cutting too many trees, right. तो गवर्नमेंट की रिस्पॉन्सिबिलिटी है to provide low cost raw material जिससे इंडस्ट्रीज चल सके इफेक्टिवली एंड डेवलपमेंट उनकी भी हो, राइट। फोर्थ इशू क्या है? इकोनॉमिक इशू, जैसे मैंने बात करी, राइट। अगर आप यहाँ पे विलेजर्स को ही मना कर देंगे तो वो कैसे अपने घर पे खाना लाएंगे, पैसे कमाएंगे, राइट। सो जो लैंडलेस फॉरेस्ट वर्कर्स थे, जिनके पास खुद का कोई लैंड नहीं था, उनके लिए मिनिमम वेज रेट की बात करी जाए गवर्नमेंट से, राइट, कि उनको एक मिनिमम डेली वेज प्रोवाइड किया जाए उनके काम के लिए। So these were the demands of the Chipko movement. इस मूवमेंट का नोवेल एस्पेक्ट, कुछ नया एस्पेक्ट जो पहले कभी नहीं देखा गया, वो था active participation of women, women's active participation की इस मूवमेंट में बहुत बड़े तादाद में लेडीज ने, विमेन ने पार्टिसिपेट किया, राइट। एंड साथ ही साथ इसमें क्या इंक्लूड किया? Social issues like alcoholism in men. जो फॉरेस्ट कॉन्ट्रैक्टर्स थे वो साथ ही साथ अल्कोहल भी सप्लाई करते थे to the men of the village, and साथ ही साथ इसके लिए विमेन ने आवाज उठाई against alcoholism, increasing alcoholism in men by the forest contractors, right. चलिए अब रिजल्ट की बात करें कि क्या रिजल्ट निकला इसका, तो विक्ट्री, जैसा लोग चाहते थे, लोकल पीपल चाहते थे, वही हुआ। Government issued a ban on felling of trees in the Himalayan region for 15 years. 15 सालों के लिए बैन लगा दिया गया कि कोई भी पेड़ नहीं काटेगा until the green cover was fully restored, जब तक वापस से उतनी हरियाली नहीं आ जाती है, राइट। तो ये बैन कब लगा? In the year 1980 for next 15 years. Clear है? So this was the conclusion of Chipko movement. अब हम चलते हैं अपने नेक्स्ट टॉपिक पे, which is party based movements. अब हम चलते हैं अपने सेकंड टॉपिक पे, which is party based movements and non party movements. तो सबसे पहले पार्टी बेस्ड मूवमेंट्स क्या है? देखिए, अब जो पॉपुलर मूवमेंट्स होती हैं वो या तो एक सोशल मूवमेंट होती है या फिर एक पॉलिटिकल मूवमेंट होती है, राइट। बट ये दोनों आपस में रिलेटेड भी हैं, दोनों भी हो सकते हैं, राइट, क्योंकि ओवरलैपिंग है। सोसाइटी जहां पे है वहीं पे तो पॉलिटिक्स है। देखिए समझते हैं कैसे। अगर हम बात करें अपने नेशनल स्ट्रगल की, इंडियन फ्रीडम स्ट्रगल की, राइट, जो नेशनलिस्ट मूवमेंट थी, वो एक पॉलिटिकल मूवमेंट थी, क्योंकि हम क्या चाहते थे, आजादी चाहते थे ब्रिटिशर्स से। बट उसी के अंदर बहुत सारी ऐसी मूवमेंट्स थी, for example anti caste movement है ना, अनटचेबिलिटी को हटाने की मूवमेंट, ट्रेड यूनियंस की मूवमेंट, सती जैसे ईविल्स को हटाने की मूवमेंट, तो वो सोशल मूवमेंट के अंडर आ जाता है। तो पॉलिटिकल मूवमेंट और सोशल मूवमेंट आपस में ओवरलैप कई बार करती हैं, राइट। अब हम देखते हैं ऐसी पॉपुलर मूवमेंट्स जो आफ्टर द नेशनलिस्ट स्ट्रगल हमारे पास रही in the post independence period after 1947। So हमारे पास यहाँ पे एग्जाम्पल है ट्रेड यूनियन मूवमेंट्स का। ट्रेड यूनियन ऐसा ग्रुप होता है जो एक, अ, ट्रेड प्रैक्टिस फॉलो करता है। For example we can say industrialists, agriculturalists, right. So trade union movements काफी ज्यादा पॉपुलर रही है in cities like Mumbai, Kolkata, Kanpur, right. For example the industrial workers movement, ठीक है। अब ये ऐसी मूवमेंट है जिधर पॉलिटिकल पार्टीज का रोल रहा है। They, these are, these are an example of party based movements, right? So political parties अपना खुद का एक ट्रेड यूनियन बना लेती हैं ताकि वो इन मूवमेंट्स को इन्फ्लुएंस कर सके। फॉर एग्जाम्पल यहाँ पे जो पेजेंट्स थे in Telangana area of Andhra Pradesh, वो कम्युनिस्ट पार्टी ने ऑर्गेनाइज करवाए हुए थे, right. So they, they, they were supported by the Communist Party. Similarly, peasants in Andhra Pradesh, West Bengal and Bihar followed the Marxist Leninist workers, यानी कि जो नक्सलाइट्स हमने पढ़ा है ना, तो वो उनके अंडर आते थे। तो ये आ गए हमारे पास एक example of party based movements. इसमें इतना ही है। अब हम चलते हैं नॉन पार्टी बेस्ड मूवमेंट्स पे। So non party based movements, अब देखते हैं कि इनका जन्म कैसे हुआ, how did they come into being. तो 1970s और 1980s में जैसे हमने देखा जो फंक्शनिंग ऑफ पॉलिटिकल पार्टीज थी वो काफी ज्यादा ही पुअर हो गई थी। For example the failure of Janata experiment, right, हमने पिछले चैप्टर में पढ़ा है पॉलिटिक्स आफ्टर इमरजेंसी के अंडर। सिमिलरली उसके बाद क्या हुआ, पॉलिटिकल इंस्टेबिलिटी आ गई, राइट, गवर्नमेंट में स्प्लिट आया और गवर्नमेंट चेंज होती गई। सो पॉलिटिकल इंस्टेबिलिटी आई एंड जो लोगों का ट्रस्ट था पॉलिटिकल सिस्टम में, डेमोक्रेटिक फंक्शनिंग ऑफ पॉलिटिक्स में, वो कम होता गया। इसीलिए नॉन पार्टी बेस्ड मूवमेंट्स आपस में ही बिना किसी पॉलिटिकल पार्टी के सपोर्ट के मूवमेंट्स करना शु-, चालू हो गए। सो साथ ही साथ जो इकोनॉमिक पॉलिसीज थी उसका ट्विन ऑब्जेक्टिव था ग्रोथ एंड डिस्ट्रीब्यूशन। ग्रोथ तो काफी सारे सेक्टर्स में हुई है ना, इकोनॉमिकली हमने बहुत ग्रो किया, लेकिन वो बहुत ज्यादा अनइवन था। फॉर एग्जाम्पल जो हमने डिबेट्स पढ़ी इंडस्ट्री और एग्रीकल्चर में, राइट, इन चैप्टर नंबर 3 कि इंडस्ट्रीज पे ज्यादा फोकस किया गया, एग्रीकल्चर को पीछे छोड़ दिया गया, अर्बनाइजेशन बहुत ज्यादा हो गई और जो रूरल इंडिया था वो पीछे हो गया। सो अनइवन डिस्ट्रीब्यूशन हुआ। इसके कारण से क्या हुआ, जो सोशल इनइक्वालिटीज थी, right, like caste and gender, sharpened and complicated the issues of poverty in many ways. इसीलिए अब हम आगे देखेंगे क्या डिमांड्स थी सोशल ग्रुप्स की। So that is why people step outside political parties and engage in mass mobilization, कि अब खुद सबको आपस में मिलके जुल के ही कुछ करना पड़ेगा, राइट। फॉर एग्जाम्पल रिसेंटली अगर हम एक एग्जाम्पल ले जो तो, तो जो 3 फार्म लॉज थे उसके अगेंस्ट जो मास मोबिलाइजेशन हुआ था वो सिमिलर स्केल पे था, राइट, बट उसमें थोड़ा सा पार्टी से भी एसोसिएशन था, तो वो पार्टी बेस्ड मूवमेंट्स में भी आ सकता है। काफी सारे students and young political activists, उन्होंने क्या क्या किया, मार्जिनलाइज्ड ग्रुप्स, मार्जिनलाइज्ड ग्रुप्स कौन से होते हैं, for example Dalits, Adivasis and women, जिनको और ज्यादा सपोर्ट की जरूरत है, उनके लिए आगे जाके फोर फ्रंट में कैंपेन्स ऑर्गेनाइज करें। बाकी मिडिल क्लास यंग एक्टिविस्ट्स, इन्होंने क्या क्या किया, they launched organisations and constructive programmes for the rural poor, कि उनके लिए कुछ अच्छा हो पाए ऐसे इनिशिएटिव्स लिए, किसके लिए, for the rural poor, right. ये पूरा पैराग्राफ यहाँ पे है। सो दैट इज वाई इसको आपको खुद से अपनी इच्छा से वॉलंटरीली करना है, इसीलिए इसको बोला गया वॉलंटरी ऑर्गेनाइजेशंस और voluntary sector organisations, right, talking about the non party based movements. साथ ही साथ क्या बोला गया, non party political formations. So ये तीनों ही इसके नाम है, किसके, नॉन पार्टी बेस्ड मूवमेंट्स के। क्लियर है? Very good. So in conclusion, non party based movements में direct and active participation by the people will reform the nature of democratic government, right? Without any association with political parties, directly यहाँ पे मास एजिटेशन हो रहा है, मास मोबिलाइजेशन हो रही है, लोग साथ में मिलके अपनी डिमांड्स रख रहे हैं गवर्नमेंट के सामने। अब हम चलते हैं अपने थर्ड टॉपिक पे, which is Dalit Panthers.
अब यहाँ पे हम देखेंगे सोशल अरीना में रिफॉर्म लाने की कोशिश, जो सोशल स्ट्रक्चर है जहाँ पे शुरुआत से ही दलित्स को एज अनटचेबल्स ट्रीट किया जाता है, उनको एक इक्वल फुटिंग पे लाने के लिए क्या-क्या हमारी मूवमेंट हुई, राइट। सो ये जो ग्रीन बॉक्स है ये एक पोयम है जहाँ पे पिलग्रिम्स ऑफ डार्कनेस दलित्स को रेफर किया गया है और उनको जो बचाएगा सनफ्लावर गिविंग फकीर, वो डॉक्टर बी आर अंबेडकर को बोला गया है, राइट। सो ये यहाँ पे हमें एक्सप्लेन्ड है, you can read the poem for your reference. अब हम चलते हैं दलित पैंथर्स पे। दलित पैंथर्स क्या है? It is a militant organisation of Dalit youth formed in Maharashtra in the year 1972। तो ये हमारे फैक्ट्स आ गए हैं जो बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है। अच्छा जी, अब क्या इश्यूज थे post independence, even after independence 1947, Dalit groups were fighting the caste based inequalities, जो डिफरेंशिएशन कास्ट के बेसिस पे किया जा रहा है उसके अगेंस्ट, और जो मटेरियल इनजस्टिसेस हो रही हैं उनके साथ उसके अगेंस्ट। <clears throat> मटेरियल इनजस्टिसेस में क्या आ जाता है, चाहे वो कोई जॉब हो, चाहे वो उनकी सोशल सीटिंग हो कि उन्हें, अ, विलेज से थोड़ा दूर प्लेस किया गया है, वो सेम वेल से पानी नहीं पी सकते, ऐसी सारी चीजें मटेरियलिस्टिक थिंग्स, राइट, वहाँ पे भी उनको डिफ्रेंशिएट किया जा रहा है। In spite of the constitutional safeguards, in spite of the right to equality, right against exploitation, right, जो हमारी फंडामेंटल राइट्स हैं उनके बाद भी ये सब कुछ हो रहा है in India, right. After independence की बात की जा रही है। हालाँकि कॉन्स्टिट्यूशन में मेंशन कर दिया गया है दैट किसी भी बेसिस पे आप डिस्क्रिमिनेशन नहीं कर सकते, still the Dalits are fighting for this. तो क्या डिमांड्स थी उनकी कि भैया इफेक्टिव इंप्लीमेंटेशन हो रिजर्वेशंस का, जो रिजर्वेशंस निकाली गई है for the SC and ST section उसका इफेक्टिव इंप्लीमेंटेशन हो, right. Other policies of social justice, अच्छी और सपोर्टिव अफर्मेटिव एक्शन लिया जाए और, और पॉलिसीज निकाली जाए जिनसे उनको इक्वालिटी हासिल हो सके, राइट। एंड जो अनटचेबिलिटी की प्रैक्टिस अबॉलिश करी गई है कॉन्स्टिट्यूशन में उसको भी इम्प्लीमेंट किया जाए रियल लाइफ में, क्योंकि रियलिटी में क्या है यहाँ पे हम देखेंगे the problems faced by them, क्या प्रॉब्लम्स है जो रियल लाइफ में वो फेस कर रहे थे। सो, सबसे पहले सोशल डिस्क्रिमिनेशन, सोसाइटी में discrimination and violence, Then deserted settlements far away from main village. हालांकि वो रहते उसी विलेज में है, उसी गांव में है, बट थोड़ा दूर उनका हट के सेग्रीगेटेड घर है, राइट। तो ये भी तो डिस्क्रिमिनेशन ही हुआ। Then denied access to common source of drinking water, जैसे मैंने बताया, राइट, कि अगर आपके घर में कोई हाउस हेल्प है, सो क्या आप उन्हें सेम कप में चाय पिलाते हैं या same, uh, I would say, uh, glass में पानी देते हैं? अपने मन से पूछिए और बताइए। If yes then very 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 well done, you are going on a good path. And if no, तो आप देख सकते हैं कि ये जो सोशल स्ट्रक्चर है ये कितना ज्यादा डीप रूटेड है हमारी सोसाइटी में, राइट। वो भी एक अनटचेबिलिटी का फॉर्म है। This is the impact of our social structure over the years, right. फिर फोर्थ, uh, फोर्थ पॉइंट है हमारा, Dalit women were dishonoured and abused. Dalit women in particular, उनको और ज्यादा भैया वॉयलेंस और अब्यूज सहना पड़ता था। एंड देन उनको जो सेफ गार्ड्स थे भैया, लीगल मैकेनिज्म्स थे, वो भी कम पड़ रहे थे, बिल्कुल भी सफिशिएंट नहीं थे to retaliate on these issues. Fine, so ये सारी प्रॉब्लम्स थी which were being faced, and इसी वजह से ये डिमांड्स थी of the Dalit Panthers, the youth who wanted to bring a change as mentioned in the constitutional safeguards. Some of the political parties supported by the Dalits, uh, इसमें आता था Republic Party of India, right. तो Dalits Republic Party of India को सपोर्ट करते थे, बट ये जो पार्टी थी ये काफी ज्यादा अनसक्सेसफुल थी पॉलिटिक्स में, हमेशा मार्जिनल रहती थी। अ, दलित्स ही सपोर्ट करते थे तो इनको ज्यादा एडिशनल सपोर्ट नहीं मिलता था, साइडलाइन ही रहती थी, एंड इनको पावर में आने के लिए अलायंस बिल्ड करना पड़ता था। तो डेफिनेटली पॉलिटिक्स में भी उनको साथ नहीं मिला। किसको? दलित्स को। That is why they moved to a mass movement, Dalit Panthers बनाया, right. So therefore Dalit Panthers restored to mass action for assertion of their rights. अपनी राइट्स को असर्ट करने के लिए, हासिल करने के लिए उन्होंने मास एक्शन, मास मूवमेंट को बनाया। क्लियर है? चलिए अब एक्टिविटीज देखते हैं। मेन फोकस क्या था? जो ये अट्रॉसिटीज हो रही है, जो ये ईविल्स हो रहे हैं, जो ये वॉयलेंस हो रहा है, ये सारी जो प्रॉब्लम्स हमने डिस्कस करी हैं, इन अट्रॉसिटीज को फाइट करना was the activity of the Dalit Panthers. So fighting increasing atrocities on Dalits, right. अब इसका रिजल्ट क्या निकला, क्या रिस्पॉन्स रहा दलित पैंथर्स की इस मूवमेंट का? बहुत पॉजिटिव रिस्पॉन्स रहा। The SC and ST Prevention of Atrocities Act 1989 was released, right? एक प्रॉपर गवर्नमेंट ने पास किया एक comprehensive law in 1989 that provided for rigorous punishment, जहां पे इन सारी एट्रोसिटीज की पूरी लिस्ट दी गई है कि इस ऑफेंस के लिए आपको इतनी पनिशमेंट मिलेगी, इस ऑफेंस के लिए आपको इतनी पनिशमेंट मिलेगी, right? So the, the SC and ST Pre- Prevention of Atrocities Act was a result of this. Year क्या है? 1989। ये चीज आप याद कर लेना, बहुत ज्यादा काम की है, राइट? चलिए अब अगर हम बात करें तो ग्रेजुअली डिक्लाइन आ गया दलित पैंथर्स की इस, अ, एसोसिएशन में। Post emergency period after 1975 onwards इसके अंदर भी काफी सारे स्प्लिट आ गए। एंड इसकी जगह किसने ले ली? बैमसेफ। आप आगे पढ़ेंगे लास्ट चैप्टर में, backward and minority communities employees federation, जिधर माइनॉरिटी कम्युनिटीज के राइट्स की बात होती थी, right? So BAMCEF took over. Clear है? This was all about the Dalit Panthers. Now let's move on to our fourth topic, Bharatiya Kisan Union. अब भारतीय किसान यूनियन एक ऐसी ऑर्गेनाइजेशन है फार्मर्स की जो वेस्टर्न यूपी और हरियाणा में बनी थी, right? So an organisation of farmers from western UP and Haryana, right? ये सारे फार्मर्स इकट्ठा होके एक यूनियन, एक संघ बनाते हैं नोन एज भारतीय किसान यूनियन। अब इसकी कहानी कहां से शुरू होती है? In January 1988 20,000 farmers gathered in Meerut, UP. किस लिए? To protest against the government's decision to increase electricity rates. भैया गवर्नमेंट ने बोला कि अब हम इलेक्ट्रिसिटी के रेट्स, इलेक्ट्रिसिटी का जो दाम है वो बढ़ा देंगे। इसके खिलाफ प्रोटेस्ट करने के लिए, आवाज उठाने के लिए 20,000 फार्मर्स इकट्ठे हुए and camped for 3 weeks, 3 हफ्ते तक outside the district collector's office, and finally उनकी डिमांड मानी गई। उसके बाद हमने देखा है कि 1960s में जो ग्रीन रेवोल्यूशन आया था वो बहुत ज्यादा प्रॉस्पेरिटी लाया था for, uh, farmers in these areas, right, western UP, Punjab, Haryana, क्योंकि तब cash crops like sugar cane and wheat इनको ग्रो करना शुरू कर दिया था। बट भैया फिर मिड 1980s में जब इकोनॉमिक रिफॉर्म्स आए, cash crop market faced a crisis due to liberalisation. हमने पढ़ा है ना एलपीजी, लिबरलाइजेशन, प्राइवेटाइजेशन, ग्लोबलाइजेशन। तो लिबरलाइजेशन का मतलब होता है कि अब गवर्नमेंट हट गई है, पीछे हट गई है भैया, अब उसका ज्यादा कोई भी रोल नहीं है आप, आपके इकोनॉमी में। गव-, गवर्नमेंट ने सारा जो अब रोल है वो प्राइवेट एक्टर्स पे छोड़ दिया है। सो, इससे क्या होगा, जो बिजनेस होगा, जो कंपटीशन होगा वो बहुत ज्यादा बढ़ जाएगा। साथ ही साथ जो मिनिमम वेज रेट था या सब्सिडी थी वो भी कम हो जाएगी, क्योंकि गवर्नमेंट ने अब काफी ज्यादा फ्री कर दी है इकोनॉमी और जो सारे बैरियर्स थे, रिस्ट्रिक्शंस थे वो हटा दिए हैं। So due to liberalisation of Indian economy cash crop market faced a crisis. So that is why अब देखते हैं क्या डिमांड्स थी ऑफ द भारतीय किसान यूनियन। सबसे पहले demand higher government floor prices for crash cash crops. Floor prices का मतलब होता है मिनिमम प्राइस, ठीक है, जो मिनिमम प्राइस है इस क्रॉप को खरीदने का उसको थोड़ा बढ़ाया जाए, राइट। अगर आपने बोला है कि हम फिफ्टी रुपीज में ये क्रॉप खरीदेंगे तो आप उसको बढ़ा के सेवेंटी रुपीज करिए for the benefit of the farmers, right. चलिए उसके बाद सेकेंड डिमांड थी abolition of restrictions on interstate movement of farm produce. जो रिस्ट्रिक्शंस है एक स्टेट से दूसरी स्टेट में फार्म प्रोड्यूस लेके आप नहीं जा सकते, उसको हटाया जाए, राइट। सो जो फ्रीडम ऑफ मूवमेंट है उसको अवेल किया जाए। Then third demand, guaranteed supply of electricity at reasonable rates. जो इलेक्ट्रिसिटी सप्लाई है वो कंटिन्यू रखिए एंड रीजनेबल रेट्स पे रखिए फॉर द फार्मर्स। देन देखते हैं waiving of repayments due on loans to farmers. जो ऐसे फार्मर्स हैं जो अभी तक अपना लोन नहीं भर पाए उनको माफ कर दीजिए, उनसे और ज्यादा रीपेमेंट्स नहीं मांगिए, राइट। सो उनकी जो रीपेमेंट्स है उसको हटा दीजिए, जो भी ड्यू है उसको माफ कर दीजिए, right, to free the farmers of the economic stress. Then fifth demand, provision of a government pension for farmers, कि भैया गवर्नमेंट पेंशन दे फार्मर्स को भी। क्लियर है? So these were the demands of Bharatiya Kisan Union. ऐसी ही similar demands other farmer organisations like Shetkari Sangathan of Maharashtra, इन्होंने भी डिमांड करी, राइट, मांगी। For example, the farmers movement, which was a war of Bharat, rural sector, agrarian, agricultural sector against the forces of India, urban sector जो इंडस्ट्रियलाइज्ड सेक्टर है उसके against, right. This is one of those examples. अब देखते हैं क्या कैरेक्टरिस्टिक्स थी। जो एक्टिविटीज थी भारतीय किसान यूनियन की, उसमें रैलीज, डेमोन्स्ट्रेशंस, सिट ins, जेल भरो एजिटेशंस, ये सब आ जाता था, राइट, कि आप प्रोटेस्ट निकाल रहे हैं, बैठ गए हैं, राइट। सो सारे rallies, demonstration, sit ins and jail भरो एजिटेशंस, राइट। दस हजार से लेके over one lakh farmers joined these agitations. Novel aspect, इसमें नई चीज क्या थी, कुछ अलग हटके क्या था? It was the use of caste linkages of farmers, कि सारे फार्मर्स थे They belong to a single community, right? So भाईचारा था काफी ज्यादा, and that is why they used traditional caste panchayats to bring them together. सबको इकट्ठा एक साथ बुलाने में, ऑर्गेनाइज करने में कास्ट पंचायत्स, जो गांव की पंचायत होती थी, उसका वो इस्तेमाल करते थे। In spite of lack of any formal organization, उनके पास कोई भी फॉर्मल ऐसे ऑर्गेनाइजेशन नहीं थी, लॉ एंड ऑर्डर प्रिवेल करने के लिए, आपस में सबको यू नो कम्युनिकेशन करने के लिए कोई ऐसे प्रॉपर स्ट्रक्चर नहीं था। But they had clan networks, right? That is why Bharatiya Kisan Union could sustain, वो लंबे टाइम तक चला due to the clan networks, right? So clan networks ने किस चीज में मदद करी? टू ऑर्गेनाइज फंड्स, राइट? पैसे इकट्ठा करने में, रिसोर्सेज को एक साथ लाने में एंड एक्टिविटीज को रेगुलेट करने में। So these were the characteristics of Bharatiya Kisan Union. अब हम चलते हैं अपने फिफ्थ टॉपिक पे, एंटी अरक मूवमेंट। एंटी यानी कि अगेंस्ट अरक, अरक का मतलब होता है alcohol, right, in the region of Andhra Pradesh, right? So anti arak movement की शुरुआत हुई in the southern India, in the state of Andhra Pradesh. Women, uh, क्या इशू था भैया? Women were demanding ban on the sale of alcohol in their neighbourhood, right? कि उनके आसपास वाले इलाकों में अल्कोहल की सेल को बंद कर दो, बैन कर दो। ओरिजिन कहाँ पे हुआ? In Nellore district of Andhra Pradesh in the 1990s। Clear है? चलिए अच्छा जी, अब कहानी पे चलते हैं। एक एडल्ट लिटरेसी ड्राइव में काफी सारी विमेन ने एनरोल किया और वो वहां पे मिली and they complained about the increased consumption of locally brewed alcohol, जिसे क्या बोलते हैं, arak, by men in their families. तो उन्होंने डिस्कस किया तो पता लगा काफी सारे जो मेल हैं उनकी फैमिली में वो इस अरक को बहुत ज्यादा हाई क्वांटिटी में अब, आ, कंज्यूम करते हैं और इसकी वजह से क्या हो रहा है, फिजिकल और मेंटल हेल्थ दोनों ही उनकी बहुत ज्यादा खराब हो रही है। So what were the issues faced? Issues की बात करते हैं। Number one, it affected the rural economy. भैया जो मेल मेंबर्स हैं, जो मेन है, वो पूरा टाइम क्या है, वो पूरा टाइम इंटॉक्सिकेटेड है, तो वो क्या कर रहे हैं, अपने काम पे तो जा नहीं रहे हैं। So they are not going to work and sitting at home. So इसकी वजह से क्या हो रहा है, जो इकोनॉमी है, जो एग्रीकल्चर है, उधर भी कोई कमाई नहीं हो रही है, कोई भी काम नहीं कर रहा है। Then number two, indebtedness grew. जो उन्होंने लोन ले रखा है, जो उनके पास पैसा है, जो उनको पे बैक करना है, वो भी कम नहीं हो रहा है because they are not working, they are not earning anything. तो जो डेट है वो भी इंक्रीज होते जा रहा है। और साथ ही साथ अल्कोहल को खरीदने के लिए भी क्या चाहिए, पैसे चाहिए। काफी सारे लोग उधार पे इतना ज्यादा एडिक्ट हो जाते हैं कि वो उधार पे अल्कोहल लेते हैं और फिर और ज्यादा इनडेट हो जाता है उनके पास। सो Number 3, contractors of alcohol engaged in crime. जो अल्कोहल सेल करते थे वो भी क्राइम में एंगेज करने लगे टू इंक्रीज देयर सेल्स, जब भी, अ, विमेन की तरफ से ऑपोजिशन आता था। Then fourth issue is the collapse of family economy. Families चलना बंद हो गई क्योंकि इतना ज्यादा इंटॉक्सिकेशन हो गया and the men were not working at all. साथ ही साथ सबसे बड़ा issue, women faced violence and abuse. घर पे domestic violence and abuse, and जो पूरा एनवायरनमेंट था वो बहुत ज्यादा अनहेल्दी हो गया था फॉर अ फैमिली। स्लोगन बहुत ज्यादा सिंपल था एंटी अरक मूवमेंट का, prohibition on the sale of arrack. अब इधर 3 प्लेयर्स थे। Number 1 was the contractor vendor, जो अल्कोहल सेल करता था to men, right? So men were the second player. And फिर रोल आता है स्टेट गवर्नमेंट का। अब जो स्टेट गवर्नमेंट है वो क्यों नहीं मना कर रही है अल्कोहल की सेल? क्योंकि इन्हें मिल रहा है टैक्स। सो स्टेट गवर्नमेंट नहीं चाहती थी कि जो उसके पास टैक्स आ रहा है अल्कोहल की सेल से वो बंद हो जाए। That is why they did not stop the vendors from, uh, uh, selling the alcohol. तो ये 3 प्लेयर्स थे और ये इनका पर्सपेक्टिव था। एंड विमेन भाई they were facing domestic violence at home, तो बहुत ज्यादा जो इश्यूज है क्रूशियल हो गए थे। So that is why, uh, a group of women they started this anti arrack movement in Andhra Pradesh. अब सिमिलरली ऐसी बहुत सारी विमेन्स मूवमेंट स्टार्ट हुई। फॉर एग्जाम्पल इश्यूज क्या थे? Custom of dowry, right, sexual abuse at work place and at public places, issues of injustice to women and of gender inequalities, demands of equal representation to women in politics, कि भैया पॉलिटिकल स्ट्रक्चर, पॉलिटिकल फ्रेमवर्क में भी जो विमेन है उनकी इक्वल रिप्रेजेंटेशन होनी चाहिए। 1990s में ऐसी डिमांड शुरू हुई और इसके कारण सेवेंटी थर्ड और सेवेंटी फोर्थ अमेंडमेंट, जो पंचायती राज वाली अमेंडमेंट है, वहां पे लोकल लेवल पे विमेन को रिजर्वेशन मिला। अब क्या कोशिश है, स्टेट एंड सेंट्रल लेजिस्लेचर में भी ये रिजर्वेशन मिले and Dalit and OBC women को भी इन स्पेसिफिक रिजर्वेशन दिया जाए इन द पॉलिटिकल फ्रेमवर्क। अब हम चलते हैं अपने सिक्स्थ टॉपिक पे, नर्मदा बचाओ आंदोलन। नर्मदा बचाओ आंदोलन हिंदी में ये जो टॉपिक है खुद में ही समझ आ रहा है कि रिवर नर्मदा को बचाने के लिए एक आंदोलन, एक protest. So this was a movement against displacement caused by huge developmental projects. यानी कि एक डैम जब बनता है तो जो बहुत सारे ऐसे घर हैं जो वहां से उजड़ते हैं, वहां से निकाले जाते हैं और उनको दूसरी जगह सेटल किया जाता है। ये जो डिस्प्लेसमेंट है एक जगह से दूसरी जगह, किसके कारण? डैम्स जैसे डेवलपमेंटल प्रोग्राम्स के कारण, उनके अगेंस्ट ये एक मूवमेंट थी। सो रीजन काफी ज्यादा ऑब्वियस है, displacement and reallocation of people. Clear है? चलिए इसके अंडर दो बड़े प्रोजेक्ट हैं, एक है Sardar Sarovar project in Gujarat and Narmada Sagar project in Madhya Pradesh. जो नर्मदा वैली है वो तीन स्टेट से गुजरती है, नर्मदा होके गुजरात, मध्य प्रदेश एंड महाराष्ट्र। तो यहीं पे आ, दो हमने बड़े प्रोजेक्ट्स के नाम समझे। तो ये जो पूरा प्रोजेक्ट था इसमें 30 बिग डैम्स बनने थे, 135 मीडियम डैम्स और 3000 small dams across the Narmada valley. Clear है? अब जो सरदार सरोवर प्रोजेक्ट है उसके बेनिफिट्स देखते हैं, क्या-क्या फायदे थे। सबसे पहली बात, जो ड्रिंकिंग वाटर है उसकी अवेलेबिलिटी काफी ज्यादा हो जाएगी, वाटर फॉर इरिगेशन भी आपको प्रोवाइड होगा, खेती के लिए मिलेगा पानी, राइट। जनरेशन ऑफ इलेक्ट्रिसिटी भी काफी ज्यादा इंक्रीज होगी। एग्रीकल्चरल प्रोडक्शन में भी क्या आएगा, राइज आएगा, क्योंकि इरिगेशन के लिए काफी इजी अवेलेबिलिटी है वाटर की। Effective flood and drought control भी हो पाएगा। तो these were the benefits, but what were the issues related to this? Issues में आता है भैया almost 250 villages were to be submerged, उनको, उनको वहाँ से हटाया जाएगा and approximately 2.5 lakh people had to be relocated, उनको दूसरी जगह सेटल किया जाएगा। So the need for proper rehabilitation to these people, this was the main issue, जैसे हमने यहाँ पे बात करी। तो it was demanded that cost benefit analysis किया जाए, राइट, कि भैया कितना ज्यादा, आ, वर्थ इट है ये चीज, राइट, कि आप इतने सारे लोगों को डिस्प्लेस करके एक डैम बना रहे हैं। So larger social costs must be calculated, ये बोला गया, राइट। तो अब यहाँ पे तीन इश्यूज हैं, forced resettlement of affected people, serious loss of their means of livelihood and culture, right, जो उनका पूरा, अ, लिवलीहुड है वो भी इफेक्ट हो रहा है, उनका कल्चर, उनकी जो संस्कृति है, इतने एजेस से जो वहाँ पे रह रहे हैं वो सब कुछ इफेक्ट हो रहा है। एंड साथ ही साथ क्या हो रहा है, इकोलॉजिकल डिप्लीशन हो रही है, जो इन्वायरमेंट है उसको भी आप हार्म कर रहे हैं। So these were the issues associated. अब जो इनिशियल डिमांड थी वो क्या थी कि प्रॉपर एंड जस्ट रिहैबिलिटेशन हो, लोगों को वापस से वैसे ही जगह प्रोवाइड की जाए और अच्छे से, अ, वापस से एस्टैब्लिश किया जाए, रिहैबिलिटेट किया जाए, घर दिए जाएँ, right. But final demand change हो गई into total opposition to dam. पहले तो हम मान गए थे चलो डैम बना लो, लेकिन हमें वापस से अपने घर दो एक सिमिलर अच्छी जगह पे, but then it was shifted to total opposition to dam, right.
और क्या बोला गया कि जो नेचर है डिसीजन मेकिंग प्रोसेस का इन सारे सिस्टम में, that should be, uh, made by the local communities. So local communities should have a say in managing their natural resources. Why only some people suffer for the benefit of others? कुछ चंद लोगों, ये जो ढाई लाख लोग हैं, सिर्फ ये ही क्यों सफर करें, जबकि फायदा तो सबको हो रहा है, पूरे इंडिया को हो रहा है, राइट? तो ये तो बहुत ज्यादा ही, uh, वी कैन से डिस्क्रिमिनेशन है, राइट? सो अब रिजल्ट की बात करते हैं तो राइट टू रिहैबिलिटेशन पे काफी ज्यादा फोकस किया गया और national rehabilitation policy in the year 2003 was introduced and जो प्रोजेक्ट था वो एग्जीक्यूट हुआ। और क्या बोला सुप्रीम कोर्ट ने कि रिहैबिलिटेशन प्रॉपरली आप प्रोवाइड करेंगे और सबको सबकी डिमांड्स पूरी होंगी, बट जो प्रोजेक्ट है वो नहीं रुकेगा। कंट्री की डेवलपमेंट है वो ऐसे प्रोजेक्ट्स टेकअप करके ही हो पाएगी। These are the projects that we can't avoid for India's development. So this was the final result. Now let's move on to our final topic, lessons from popular movements. क्या सबक, क्या मॉरल्स, क्या लेसन्स हमने सीखे इन पॉपुलर मूवमेंट्स से, राइट? सो ये पांच पॉइंटर्स मैंने बनाए हैं, बाकी you can read the NCERT, mostly यही सब है। Number 1, the history of uh, the history of popular movements help us to understand better the nature of democratic politics. ये जो हमने पूरी हिस्ट्री पढ़ी, ये जो पूरी कहानी पढ़ी इन पॉपुलर मूवमेंट्स की, इससे हमें समझ में आ रहा है डेमोक्रेटिक पॉलिटिक्स का nature, right? So this is one of the lesson कि कैसे पॉलिटिकल पार्टीज और सोशल मूवमेंट्स काफी टाइम्स, अ, एक साथ चलती हैं और कब एक सोशल मूवमेंट पॉलिटिकल पार्टी का सपोर्ट नहीं चाहती और अपनी डिमांड्स एक्सप्रेस करती है। Then number 2, these movements come up to rectify some problems in the functioning of party politics. जो प्रॉब्लम्स है उनका सोल्यूशन मांगती हैं ये movements and they should, and they should be seen as an integral part of democracy, right? जो प्रॉब्लम्स हैं, जो कुछ कमी है in the functioning of the politics, उसको रेक्टिफाई करती है ये popular movements. Then point number 3, they represent new social groups whose economic and social grievances were not redressed in the realm of electoral politics. ये पॉपुलर मूवमेंट्स कौन करता है? वो सोशल ग्रुप्स, वो कम्युनिटीज जिनके कुछ ऐसे इकोनॉमिक और सोशल प्रॉब्लम्स हैं जिसको आपने एड्रेस नहीं किया, जिनको आप भूल गए या फिर जिनको आप पीछे छोड़ाए। किसके, अ, किसने पीछे छोड़ा? जो पार्टी है, जो इलेक्टोरल पॉलिटिक्स है, जो रूलिंग पार्टी है, जो गवर्नमेंट है, उसने, राइट? सो वो अपनी डिमांड्स प्रेस करती हैं। Then fourthly, they ensure effective representation of diverse groups and their demands. भैया हर कोई रिप्रेजेंट होता है, जो लोग चाहते हैं, जो डिफरेंट डिफरेंट डाइवर्स ग्रुप्स और कम्युनिटीज चाहती हैं, पॉपुलर मूवमेंट्स के थ्रू हमें दिखता है। Thus this reduces deep social conflict and disaffection among them, right? And finally, popular movements suggest new forms of active participation and thus broadens the idea of participation in Indian democracy. एक डेमोक्रेसी में हर कोई, every citizen has the right to participate, has the right to address their issues. So popular movements एक platform है for everyone to bring in their active participation and voice their issues, right? So these are the lessons from popular movements. यहाँ लास्ट पेज पे हाईलाइटेड पॉइंट्स पढ़ते हैं। अब जैसे हमने डिस्कस किया, जब पॉलिटिकल पार्टीज किसी ग्रुप को या किसी सेक्शन को निग्लेक्ट करती है या उनकी सोशल और इकोनॉमिक नीड्स को भूल जाती है, तो ये लोग साथ में आके मास एक्शन और मास मोबिलाइजेशन करते हैं और अपनी डिमांड्स प्रेस करते हैं। सिमिलरली आगे हम देखेंगे जब न्यू इकोनॉमिक पॉलिसीज इंट्रोड्यूस हुई इन नाइनटीन नाइंटीज़, तो सारी पार्टीज ने अपना कंसेंसस दिया, एक्सेप्टेंस दी और इनको अग्री किया, right? So this was a development in this regard. और जो मूवमेंट्स होती हैं, they are also about making people aware of their own rights and the expectations that they can have from the democratic institutions. जैसे हमने बात करी, उल्टा कुछ ऐसे लोग हैं जो कहते हैं ये सारी जो पॉपुलर मूवमेंट्स हैं ये डेमोक्रेसी को हैम्पर करती है, ये डेमोक्रेसी को रोकती हैं और बहुत ज्यादा ही जो हमारा पॉलिटिकल प्रोसेस है उसमें हिंड्रेंस, प्रॉब्लम्स, ऑब्स्टेकल्स देती है, जो स्मूथ फंक्शनिंग है वो नहीं हो पाती इन पॉपुलर मूवमेंट्स के कारण। जबकि एकदम उल्टा है, ये पॉपुलर मूवमेंट्स ही एक डेमोक्रेसी को स्ट्रेंथन करती है और एक्सपैंड करती है। इसी से तो सारे सिटीजन्स अपना हक जमा सकते हैं एक डेमोक्रेटिक इंस्टीट्यूशन पे, right? So this was a conclusion for the same. आजकल रियल लाइफ इम्पैक्ट की बात करें मूवमेंट्स पे, तो जो कंटेम्प्रेरी मूवमेंट्स है वो एक सिंगल इशू पे होती है ज्यादातर, उनका कोई ब्रॉड अलायंस, उनका कोई ब्रॉड मोटिव नहीं होता, राइट? दैट इज वाई वो निग्लेक्ट हो जाती है बाय द पॉलिटिकल पार्टी। अगर कोई ब्रॉड अलायंस हो of various disadvantaged social groups, तो डेफिनेटली वो एक बहुत ज्यादा ही एम्पलीफाइड वॉइस हो सकती है। However, the relationship between popular movements and political parties has grown weaker over the years, creating a vacuum. Vacuum यानी कि a gap in politics, right? क्योंकि रेयरली कोई पॉलिटिकल पार्टी अपने आप को एक मूवमेंट के साथ एसोसिएट करती है अनटिल एंड अनलेस वहां पे एक बहुत ज्यादा ब्रॉड उनकी जो वॉइस है, उनका जो इशू है बहुत ज्यादा ही इंक्लूसिव ना हो और रीजनेबल ना हो, right? So this was about our chapter number 7, Rise of Popular Movements. ये जो बॉक्सेस हैं आप रीड कर लेना, सिंपली एक रीडिंग एनफ होगी। बाकी हमने पूरा चैप्टर कर लिया है, एनसीईआरटी को एक रीडिंग दे सकते हैं, सारे पॉइंट्स हमने नोट्स में कवर कर लिए हैं। So you have covered each and everything, आपका पूरा चैप्टर कवर हो गया है एंड I am pretty sure आपने कोई भी चीज मिस नहीं करी है। आई गारंटी जितना हमने पढ़ा है उससे काफी अच्छी तैयारी हो गई है for your CBSE boards as well as your CUET exam. So guys, that is it for our chapter number 7, Rise of Popular Movements. Thank you so much for watching the whole video, and if you liked it, please like, share and subscribe to the channel. You are at Humanities. Happy learning. I'll see you in the next video.